आज की हमारी इस ऑनलाइन क्लास में हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं एडवांस Excel में कस्टम फॉर्मेटिंग। कस्टम फॉर्मेटिंग क्या होता है, पहले मैं आपको पहले आप ये चीज समझ लीजिए। नंबर फॉर्मेटिंग का ही पार्ट है। नंबर फॉर्मेटिंग में जैसे आपने नंबर्स को डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट से किया था, तो कस्टम में क्या होता है कि कुछ कोड्स होते हैं जिसका इस्तेमाल करके अपने हिसाब का फॉर्मेट बना सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि यहाँ पे आपके सामने चेक नंबर चेक नंबर देना है, तो zero zero one two three करते हैं तो जीरो एक्सेप्ट नहीं करता है, तो आप सिंगल कोट लगा देते हैं या फिर इसको टेक्स्ट कर देते हैं, जैसा कि हमने कल आपको बताया था, राइट। ये तो आप टाइप करते समय करेंगे ना, लेकिन अगर किसी ने आपको नंबर भेजा और उसने जीरो का यूज नहीं किया तब क्या करेंगे? आपको बैंक से एनेक्सर बना के बैंक भेजना है और बैंक को पूरा फॉर्मेट में चाहिए, तो उस केस में प्रॉब्लम हो जाएगी क्या सर? तो यहां पे हम क्या करेंगे कि इसको सेलेक्ट करते हैं और कस्टम फॉर्मेटिंग में हम जाते हैं। कस्टम फॉर्मेटिंग में हम यहाँ one two three four five six six time zero, क्योंकि छह डिजिट को मेंटेन करना है तो सिक्स टाइम जीरो हम यहाँ डाल देते हैं और यहाँ ओके करते हैं। आप देखिए हो गया। ऐसे हम मोबाइल नंबर देते हैं। मोबाइल नंबर में हमारे पास प्लस नाइन वन और ये हमने डाला तो प्लस नाइन वन नहीं लेगा, क्यों? क्योंकि Excel जो है इक्वल या प्लस फॉर्मूला स्टार्ट कर देता है। लेकिन मुझे प्लस नाइन वन देना है तो आप क्या कीजिए, कस्टम में जाएं और यहाँ पे plus nine one one two three four five six seven eight nine ten ten time zero डाल दें। अब इसमें आप सिर्फ नंबर लिखें, नाइन वन देने की जरूरत नहीं है, प्लस नाइन वन ऑटोमेटिक लगा दें। ओके, ऐसे ही मान लीजिए कि आपको एम आर पी देनी है तो आपको लिखना है एम आर पी और यहाँ पे नंबर देना है। बट अगर मैनुअली आपने लिख दिया तो फिर इसमें किसी भी तरह की कैलकुलेशन नहीं होगी। तो कस्टम फॉर्मेटिंग की मदद से आप क्या कर सकते हैं, इसके ऊपर आप इन्वर्टेड कॉमा में एम आर पी को लिखें और यहाँ पे one two three one two three four से वन भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, जीरो, तो ये आपका एम आर पी आ जाएगा। तो कहने का मतलब कि कस्टम फॉर्मेटिंग का यूज ये होता है कि हम नंबर को टाइप कुछ और करें और हमारा नंबर विजुअल कुछ और हो। जी हाँ, सिर्फ विजुअल, क्योंकि ओरिजिनलिटी जो है वही रहेगी जो आपने टाइप किया है। क्योंकि सिंपल सा मेथड है कि कोई भी फॉर्मेट कोई भी फॉर्मेट ओरिजिनल वैल्यू को चेंज नहीं कर पाती है, वो सिर्फ विजुअल को चेंज कर पाती है। समझे दीपक जी?
जी सर।
और ये इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट इसलिए है कि कल की डेट में अगर वीबीए माइक्रो Programming के जरिए अगर आपको कुछ चेंज करना हुआ, जैसे मान लीजिए कि हमने यहाँ पे आज का डेट दिया और वीबीए प्रोग्राम में आपको डेट चेंज करना है, तो उसके लिए भी आप कस्टम फॉर्मेटिंग का ही इस्तेमाल करेंगे। क्या है यहाँ बुक एट, आप यहाँ देखें, मैं यहाँ पे बुक एट पे जाता हूँ और यहाँ पे इंसर्ट मॉड्यूल्स करता हूँ, यहाँ पे सब्जेक्ट और यहाँ और यहाँ पे लिखेंगे selection dot num range A one one dot number format equal to D D slash M M M slash Y Y. क्या सर? तो एक कोड डालेंगे, इस पर सिलेक्शन कर देते हैं। तो यहाँ तो यहाँ पे देखिए जो हमने कोड लिखा उसमें दिख रहा है आपको D D M M Y Y. एक कोड आपका कस्टम फॉर्मेटिंग से, अगर कस्टम फॉर्मेटिंग में जाएंगे तो यहाँ देखिए D D M M Y Y दिख रहा है आपको। तो वीबीए के जरिए किसी भी तरह की फॉर्मेट, चाहे नंबर की हो, चाहे डेट की हो, चाहे कस्ट परसेंटेज की हो, हमें इस कस्टम फॉर्मेटिंग की कोड की ही जरूरत पड़ती है। इसलिए इसलिए बोला है आपको कि थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, समझे? तो अभी मैंने व्हाट्सएप ग्रुप में आपको एक वीडियो भेजी है, तो इसके बाद हम बात कर रहे हैं कि किस तरह की फॉर्मेट हम करते हैं। तो जैसे हमने देखा मोबाइल नंबर हमने किया, लेकिन इसमें दिक्कत क्या है कि हमने यहाँ पे जब डबल एट डाला सिर्फ, फिर भी ये जीरो लगा दिया। तो जीरो का काम क्या होता है? मेंटेन करना होता है, डिजिट मेंटेन करना होता है। जहां पे आपको डिजिट मेंटेन नहीं करना है वहां पे आप जीरो की जगह पे हैश दे सकते हैं, one two three four five six seven eight.
राइट सर, यहाँ पे मेंटेन नहीं हुआ। अब जीरो हैश का क्या फंडा है हम आपको थोड़ी देर में समझाते हैं। अब यहाँ पे जैसे मान लीजिए कि मुझे अपना अकाउंट नंबर लिखना है, तो अकाउंट नंबर बारह तेरह डिजिट के भी होते हैं। तो Excel में क्या है कि आप दस ग्यारह डिजिट तक लिखेंगे तो बहुत अच्छा दिखेगा नंबर, बारहवां डिजिट जैसे ही डालेंगे आप साइंटिफिक फॉर्मेट में आ जाएगा। आप चाहते हैं कि नंबर दिखे तो इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, आप कस्टम में जाए और जस्ट एक हैश एक एक हैश यहाँ पे देके ओके कर दे तो आप देखेंगे कि आपका यहाँ पे data आ गया। लेकिन ध्यान रखिएगा कि आप पंद्रह डिजिट से ज्यादा नहीं लिखिए। अगर आपने पंद्रह डिजिट से ज्यादा टाइप किया तो आपका जो है यहाँ दिख रहा है ना सर, जीरो हो जाएगा। लास्ट में जो नंबर है वो नंबर जीरो हो जाएगा। ठीक है,
जी सर।
क्यों ऐसा जीरो क्यों हो गया? क्योंकि Excel के अंदर में Excel के अंदर में कभी भी अगर आप कोई नंबर टाइप करते हैं तो पंद्रह डिजिट तक जो दिखाएगा वो आपका ठीक ठाक दिखाएगा, उसमें कैलकुलेशन की जरूरत नहीं है। सॉरी पंद्रह डिजिट में आपको ठीक दिखाएगा, पंद्रह डिजिट से ज्यादा टाइप करते हो तो वो आपको जीरो में कर देगा, क्योंकि Excel की या आपकी system की एक लिमिट है कि पंद्रह डिजिट से ज्यादा की कैलकुलेशन वो नहीं कर पाता है, इसलिए आपको पंद्रह डिजिट तक का यही दिखा रहा है। ओके, अगर पंद्रह डिजिट से ज्यादा टाइप करना है नंबर तो सिंगल कोट डाल के कस्टम फॉर्मेटिंग में आप डाल दीजिए, आपको यहाँ दिखना शुरू हो जाएगा, राइट। अब यहाँ पे आगे बात करते हैं, जैसे मान लीजिए मैं क्रेडिट कार्ड लिखता हूँ तो क्रेडिट कार्ड लिखने का स्टाइल कुछ इस तरह से होता है, तो क्रेडिट कार्ड नंबर हम पूरा नहीं लिखा जाता है सर, स्टेटमेंट में भी देखते होंगे। तो मैं आठ डिजिट लिखूं और मेरा इस तरह का फॉर्मेट बन जाए। तो यहाँ हम क्या करते हैं कि यहाँ कस्टम पे आते हैं और यहाँ पे हम चार बार zero one two three four, उसके बाद इन्वर्टेड कॉमा में मैं एक्स डाल देता हूँ, जिस फॉर्मेट में हमें डालना है उसी फॉर्मेट में हम एक्स को डाल देंगे और फिर वापस चार जीरो डाल देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए मैं नंबर टाइप किया आठ डिजिट, एंटर मारा तो इस फॉर्मेट में आ गया। समझ में आ रहा है ना सर आप लोगों को?
हाँ जी, समझ में आ रहा है।
अब यहाँ पे बात करते हैं कि कहीं पे हमने जीरो लगाया है, कहीं पे हमने हैश लगाया है। जीरो हैश का फंडा क्या है, चलिए इसको पहले समझते हैं। जीरो हैश का फंडा ये है कि जैसे हमने यहाँ पे फिफ्टीन हंड्रेड लिखा, अब मुझे इसके आगे या पीछे कोई ऐसा वर्ड लगाना है तो उसके लिए कस्टम में जाएंगे, जैसे कि एम आर पी की बात करें, एम आर पी, राइट। तो एम आर पी को लिखते ही जैसे मैंने एंटर मारा तो आपको यहाँ पे सिर्फ एम आर पी दिखेगा, कोई नंबर नहीं दिखेगा। रीजन कि हमने इसके आगे किसी हैश या जीरो नहीं लगाया। तो अगर आपको हैश या जीरो नंबर शो करवाना है तो हैश और जीरो तो लगाना पड़ेगा, ओके। बिना हैश और जीरो के कीजिएगा तो आपका नंबर शो नहीं होगा। यही है कि अगर आप जीरो देते हैं, सिंगल जीरो देते हैं कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई डिफरेंट होता है हैश और जीरो में। लेकिन मैं यहाँ पे डबल जीरो देता हूं तो क्या होगा कि मैं फाइव लिखूंगा तो यहाँ पे जीरो फाइव हो जाएगा। बट हैश में ऐसा नहीं होता है, जो टाइप करेंगे वही होगा, कुछ अपने तरफ से ऐड नहीं करेंगे। तो जीरो हैश डालना जरूरी है नंबर को शो करने के। एक और तरीका, एक और एग्जांपल मैं बताता हूं। जैसे मान लीजिए कि फिफ्टी सिक्स पॉइंट थर्टी सिक्स मैंने लिखा, अब मैं यहाँ कस्टम पे आता हूं और यहाँ पे मैंने यहाँ पे हमने दिया जीरो हैश रुपीज और यहाँ पे डॉट जीरो जीरो, ठीक है, और मैंने इसको एंटर कर दिया तो फिफ्टी सिक्स रुपीज थर्टी सिक्स पैसा आया। अब क्वेश्चन यहाँ है कि हमने हैश और जीरो दोनों क्यों लगाया, हमें यहाँ कोई एक लगाना चाहिए था ना। तो दोनों लगाने के पीछे रीजन ये है कि अगर मान लीजिए कि मैं सिर्फ दो जीरो लगा देता तो क्या होता कि अगर मैं सिर्फ पैसा लिखता तो यहाँ पे जीरो जीरो रुपीज आता, जो कि थोड़ा ऑड लगता। सिंगल जीरो लगा दें तो सिंगल जीरो लगाता तो क्या होता कि फाइव रुपीज सिक्सटी पैसा दिया तो जीरो फाइव का पैटर्न नहीं आता। अगर मैं दो हैश दे देता तो सिर्फ रुपीज लिखा हुआ आता यहाँ, अगर मैंने यहाँ पे डेसिमल में सिर्फ दिया था, इसलिए हमने यहाँ पे एक जीरो और एक हैश दिया ताकि दो डिजिट भी आता रहे और आगे जीरो भी लग जाए जब सिंगल हो तो, समझ गए। तो ये आपका जीरो जीरो हैश का फंडा है। I think आपको समझ में आ गया होगा जीरो हैश का फंडा। उसी तरीके से मान लीजिए मेरे पास अगर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है, मुझे इस अमाउंट को थाउजेंड में शो करना है, ओनली फॉर थाउजेंड, तो मैं यहाँ कस्टम में जाऊंगा और यहाँ पे एक हैश दूंगा। अगर मैंने मान लीजिए तीन हैश दे दिया तो थाउजेंड सेपरेटर लग जाएगा। लेकिन अगर मैं ये जो लास्ट में जो हमने दो हैश दिया है, दो हैश को हटा देता हूं तो सिर्फ अमाउंट इन थाउजेंड में दिखेगा। अगर इसके आगे कुछ लगाना है आपको तो यहाँ पे के से कुछ लगा सकते हैं। ओके सर, दीपक जी, सर्वेश जी, कोई डाउट इसमें?
नहीं सर,
क्लियर है ना?
क्लियर है सर, एक बार प्रैक्टिस करके और क्लियर हो जाएगा थोड़ा सा।
हाँ, प्रैक्टिस कीजिएगा, क्लियर हो जाएगा आपको, कोई दिक्कत नहीं है।